आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
दोस्तों हमारा प्रश्न है कि ग्राम अणु द्रव्यमान यानी Gram Molecular Mass किसे कहते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो जो ग्राम अणु द्रव्यमान होता है इसको हम जीएमएम भी कह सकते हैं, मतलब इसको किससे दर्शाते हैं, जीएमएम मतलब ग्राम, ठीक है, मॉलिक्यूलर मास, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक चीज दिख रहा होगा, जो ग्राम है, ठीक, ग्राम का पहला अक्षर जी है, ठीक है, मॉलिक्यूलर का पहला अक्षर एम है और मास का भी पहला अक्षर एम है, तो कुल मिलकर क्या हो गया, जी एम एम, ठीक। चलिए ये हमारा Gram Molecular Mass हो गया। अब हम इसकी परिभाषा देखते हैं। तो एक अणु के, एक अणु के द्रव्यमान को, ठीक है, एक अणु का जो द्रव्यमान होता है उसी को हम बोल देते हैं Gram Molecular Mass, ठीक है, या ग्राम अणु द्रव्यमान, नाम से ही पता चल रहा है। तो हम यहाँ लिख देते हैं एक अणु के, एक अणु के, ठीक है, एक अणु के द्रव्यमान जो होता है, एक अणु के द्रव्यमान को ग्राम अणु द्रव्यमान या जीएमएम कहते हैं, ग्राम अणु द्रव्यमान कहते हैं, ठीक है। अगर दूसरे तौर पे देखें तो जैसे मान लो हमने कोई सैंपल लिया, ठीक है, तो उस सैंपल में जो एक मोल का जो द्रव्यमान होगा, जैसे मान लो एच टू ओ है, एच टू ओ का सैंपल है हमारे पास, तो इसमें जो एक मोल का जो होगा हमारा द्रव्यमान उसी को हम बोल देंगे Gram Molecular Mass, ठीक, या बोल दोगे ग्राम अणु द्रव्यमान, ठीक। और इसकी जो इकाई होती है, जो यूनिट होती है, वो किसमें होती है, ग्राम पर मोल में आप लिख देते हो, ठीक है। जैसे मान लो आपने एच टू ओ लिया है, ठीक है, तो इसको हम, ठीक है, तो इसके इकाई को किसमें लिख दोगे, ग्राम पर मोल में, ठीक है। अब मोल भी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।